हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे इंडिया के एक ऐसे शानदार कंपनी के बारे में जिसका आने वाला समय काफ़ी ब्राइट है और ये कंपनी उसकी तैयारी आज से ही करते हुए हमें दिखाई दे रही है। मैं बात कर रहा हूं दोस्तों टाटा पावर के बारे में। इस कंपनी के अंदर जो शानदार अपडेट्स वगैरह आए हैं उसको यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे और इसका फ्यूचर किस तरीके से ब्राइट दिखाई दे सकता है और कंपनी क्या फ्यूचर के प्लान के ऊपर काम कर रही है उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ पर जैसे इंडिया के अंदर कोई पावर सेक्टर या यहाँ पर जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी से जुड़े हुए कोई कंपनी में आप निवेश करने के बारे में सोच रहे हो और ऐसी कंपनी जो आने वाले समय में जो फ्यूचर में ग्रोथेबल सेक्टर्स रहेंगे उसके ऊपर पैसा स्पेंड कर रही है, तो वो है दोस्तों टाटा पावर। आपकी नज़रें टाटा पावर पर सबसे ज़्यादा रहनी चाहिए क्योंकि इस कंपनी ने बहुत अच्छा कमबैक कर कर दिखाया, यानी कि रिटर्न के मामले में, और उसी तरीके से अपने बिजनेस को भी बहुत तेज़ी से इम्प्रूव किया है। टाटा पावर का शेयर एक टाइम ऐसा था कि ये सत्तर रुपये के करीब, उससे भी नीचे अवेलेबल था दो हज़ार यहाँ पर बीस में। उसके बाद में इस स्टॉक ने इतना शानदार कमबैक कर कर दिखाया कि आज दो सौ सत्तर या यहाँ पर हम कह सकते हैं कि साठ के करीब ये स्टॉक अभी अवेलेबल है। तो इसके अंदर पोटेंशियल है ग्रोथ का और कंपनी जितना अच्छा परफॉर्मेंस दिखाती है वैसे ही स्टॉक इम्प्रूवमेंट दिखाती है, पता चल रहा है। आप दोस्तों मैं आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें बताने वाला हूँ। सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये याद रखना कि ये जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने वाले या यहाँ पर इसके अंदर डिस्ट्रीब्यूशन का नेटवर्क का काम करने वाले या सोलर से जुड़े हुए बिजनेसेस पर बहुत अच्छा जो वर्क कर रहे हैं उनके ऊपर हमारी नज़रें क्यों रहनी चाहिए। तो आप यहाँ पर जैसे मेट्रो ट्रेन वगैरह देखते हो, इलेक्ट्रिक यहाँ पर जो ट्रेन हम देखते हैं वो कहाँ से चलते हैं, उनके लिए इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कौन करता है, यही कंपनीज है। आपको ऐसे बहुत से अलग-अलग स्टेट मिल जाएंगे दोस्तों जहाँ पर टाटा पावर इस कंपनी का पूरा यहाँ पर कब्जा है, हम ऐसा कह सकते हैं। यानी कि पूरा जो भी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क रहने दो या यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग करने का काम रहने दो, ये खुद अकेली नंबर वन कंपनी कर कर दिखाती है। अभी इसके पास ऐसा नहीं है कि एक ही बात पर मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कि ये मेट्रो को ही प्रोवाइड करते हैं, ऐसा नहीं है। इनके पास ऐसे बहुत से बिजनेसेस हैं और आपको अभी धीरे-धीरे डिटेल्स देखने के बाद पता भी चलेगा कि इसके ऊपर अभी कर्जा क्यों है, कितना है और कंपनी किस तरीके से अपने आप को इम्प्रूव कर रही है, सब कुछ यहाँ पर हम धीरे-धीरे देखेंगे। वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब भी करना।
यहाँ पर आप दोस्तों कंपनी के अंदर के जो latest news है उसको आप देख सकते हैं। ये न्यूज़ काफ़ी इम्पैक्ट करने वाले साबित होने वाले हैं। कंपनी ने क्या किया है आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। The Tata Power to double its capex this financial year to rupees twelve thousand will positioned to lead green energy. अब यहाँ पर ये सबसे बढ़िया बात है, देखिए ये न्यूज़ थोड़े आगे पीछे है, कुछ डेट वगैरह हम कह सकते हैं, बट ये न्यूज़ का जो इम्पैक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा हमें कंपनीज पर देखने को मिलता है। और दोस्तों ऐसे बहुत से अपडेट्स हैं जो हमें यहाँ पर देखने चाहिए। और एक बड़ी बात मैं आपको बताता हूँ कि कभी भी किसी कंपनी में अगर आप डिटेल्स देखेंगे तो आपको शेयर होल्डिंग पर थोड़ा ज़्यादा फोकस रखना चाहिए। कंपनी के प्रमोटर ने अब तक कोई भी शेयर बेचे नहीं। और एक बड़ी बात क्या है दोस्तों कि इस कंपनी के अंदर लगातार बड़े निवेशक ने क्वांटिटीज़ यहाँ पर बढ़ा दिए हैं। एफ I S का स्टेक 9.75 से अभी 10% हो गया सितंबर 2023 में। और डी I S का देखिए 14.59 से बढ़कर 15.68 हो चुका है। तो बढ़िया तरीके से एफ I S और डी I S company के अंदर अपना यहाँ पर इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। और जैसे कि सभी को सवाल ये आता है कि सर इसके क्वार्टरली रिजल्ट कैसे और कितने अच्छे आ रहे हैं, तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जून 2023 में कंपनी का जो सेल्स था वो था 15,213 करोड़ का, जो कि दोस्तों बढ़कर 15,738 हो चुका है करोड़ में। यानी कि सेल्स के नंबर अच्छे हैं बट प्रॉफिट क्वार्टरली बेसिस पर उतना कुछ खास कंपनी के अंदर नहीं दिखाई दिया। अब दोस्तों जैसे कि अभी सबको ये सवाल आता ही होगा कि कंपनी के फ्यूचर प्लान क्या है, तो मैं आपको बताता हूँ। Tata Power future plan includes capitalizing on opportunity in the various sector include electric, electricity से रिलेटेड भी यहाँ पर वो काम तो कर रहे हैं, इसमें कोई बात नहीं। Electrics and batteries, semiconductor, EV manufacturing और दोस्तों जो खास कर कर रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड जो सेक्टर्स है उसके ऊपर ये पूरी तरीके से बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं। तो इसका फ़ायदा आप समझ सकते हो कि आने वाले समय में किस तरीके से कंपनी को मिलेगा। देखिए ये जो न्यूज़ है ये थोड़ा यहाँ पर एक्चुअली इम्प्लीमेंट होने के लिए बहुत टाइम लगेगा, बट वो अपने आप को एक नेक्स्ट लेवल पर ले जाने की तैयारी में है। और कंपनी के अंदर भी बहुत पोटेंशियल है, ये भी हम अच्छे से जानते हैं। टाटा पावर का अगर आप शेयर देखेंगे तो अभी चल रहा है दो सौ बासठ रुपये पर, और आप यहाँ पर जैसे पिछले एक साल के रिटर्न देखेंगे तो नॉर्मल है, बट छः महीने में स्टॉक ने काफ़ी तेज़ी से कमबैक कर कर दिखाया। बड़ी बात कहाँ पर आ रही है, ये स्टॉक का एक अच्छा खासा हमें ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है, यानी कि जो इसने टाइम स्पेंड किया देखिए 200 से 300 रुपए के बीच में, उसको ये ब्रेक करते हुए नजर आएगा आपको। और जल्दी दोस्तों इस स्टॉक ने अगर हमें यहाँ पर 270 के ऊपर परफॉर्मेंस दिखा दिया तो जल्द हमें 300 प्लस या 380 के करीब जल्दी देखने को मिल सकता है। अभी मैं कोई ऐसे टारगेट आपको रिकमेंडेड कर रहा हूँ ऐसा नहीं है, आप ज़रूर अपनी फर्दर स्टडी कर कर डिटेल्स को अंडरस्टैंडिंग कर कर आगे बढ़ने की कोशिश करना। यहाँ पर आप दोस्तों टाटा पावर के अंदर एक बड़ी न्यूज़ आई है, उसको भी आप देख सकते हैं। 8 अगस्त 2023 की न्यूज़ है और आप यहाँ पर इस न्यूज़ को भी देखकर समझ सकते हैं कि कंपनी किस लेवल पर काम कर रही है। Tata power plan to pump storage project for 13,000 crore का। आप यहाँ पर देखिए ये कितना बड़ा प्लान लेकर कंपनी चल रही है। अभी प्लान के बारे में आपको डिटेल में पता चलेगा। Tata power the energy generation and distribution arm of the company, dollar देखिए 300 बिलियन का ये पूरा यहाँ पर इनका काम चल रहा है। और इसके अंदर अभी पार्टनरशिप किसके साथ है वो मैं आपको बताता हूँ। Has the partner with the Maharashtra government to establish two pump hydro storage projects in the state with a combined capacity 2800 megawatt. And यहाँ पर आप और पढ़ सकते हैं दोस्तों, एग्रीमेंट जो इन्होंने साइन किए हैं यहाँ पर आपको और देखने को मिलेगा। Tata Institute follows the move of the rival Adani Electric Mumbai Limited which sign an agreement with the Mumbai Metropolitan Region Development Authority, a state government entity, 7 month ago supply electricity for the two upcoming metro railway routes in Mumbai. तो ये काम देखिए कितना शानदार तरीके से कर रहे हैं और ऐसे जो यहाँ पर इनके लगातार बढ़ते हुए प्रोजेक्ट्स और इनकी कैपेसिटीज़ ये बताते हैं कि किस लेवल पर ये कंपनी जाने वाली है। इलेक्ट्रिसिटी के मामले में रहने दो, इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन की बात रहने दो, या दोस्तों यहाँ पर हम जैसे ईवी चार्जिंग स्टेशन की बात करें, हर किसी सेक्टर में ये कंपनी तेज़ी से ग्रो हो रही है। लॉन्ग टर्म बोरिंग के बारे में जैसे सबको सवाल था कि टाटा पावर इस कंपनी पर कर्जा अभी कितना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी ऑफिशियल इनके बैलेंस शीट में लॉन्ग टर्म का कर्जा है 11,272 करोड़ का, जो दोस्तों पिछले साल था 18,000 करोड़ का, जो कि कंपनी ने इस यहाँ पर साल में अच्छा खासा कम किया है कर्जा। शॉर्ट टर्म में यहाँ पर इनके पास 10,500 करोड़ का कर्जा है। तो इस तरीके से कर्जा आपको देखने को मिलेगा। अभी कैश भी देख लीजिए 200, सॉरी यहाँ पर ये थोड़ा आप यहाँ पर देख सकते हैं 295 करोड़ का यहाँ पर कंपनी के पास कैश है, ये भी आपको देखना चाहिए। तो इस तरीके से टाटा पावर की पूरी डिटेल्स थे। आई होप आप यहाँ पर डिटेल्स को देखकर प्रॉपर फर्दर स्टडी कर कर यहाँ पर डिसीजन ले पाएंगे।